आमतोर पर दिवाली के बाद नौमबर से थन्ड का मौसम शुरू हो जाता है हाला कि इस वर्ष थन्ड का मौसम अपेक्षा कुरूत जल्दी शुरू हो गया है भंडारा सही जिले के सभी शेहरों और गाव में गुलाबी थन्ड का एसास होने लगा है पिछले कई दिनों से यह एसास हो रहा है आप तो पंके की भी जरूरत नहीं रही गई है शेर कि अपेक्षा ग्रामिंग शेतर में थन्ड का असर कुछ जादा ही दिखाई दे रहा है ऐसा लगता है कि ग्रामिन शेत्र में महज कुछी दिनों में कडाकी की थन पढ़ना शुरू हो जाएगी पिछले कुछ समय में मौसम का मीजाज बदल रहा है इस सपता की शुरूआत में नागरिक गर्मी से पिडिते लेकिन अब राज्य के कई हिस्सों में तापमान तेजी से गिर रहा है मौसम विभाग ने चिताउनी दी है कि आने वाले दिनों में पारा और गिरेगा राद का तापमान भी गिरने लगा है और अगले हपते से थन और बड़ेगी खुश खबर खुश खबर खुश खबर भंडारा के लक्ष होस्पिटल में अब होगा मुफ्त इलाज महात्मा जोतिबा फुले जन आरों के योजना के अंतर कर काट केसरी हो या पीला गरीब हो या अमीर अब होगा मुफ्त इलाज जैसे एंजियोप्लास्टी, हार्ड अटेक और सभी दिल सम्मनित बिमारी साथ ही किड्नी स्टोल वा अन्यब बिमारियों का इलाज क्या जाएगा नागपूर की तरह ही अब हर इलाज होगा लक्ष होस्पिटल में तो देर ना करें अधिक जानकरी के लिए संपर्क करें क्या आप भी अपना मुफ्त इलाज कराना चाहते हो तो सरकार की योजनाव का फायदा ले और लक्ष होस्पिटल तक्यावाट भंडारा में अपना मुफ्त इलाज कराए